विटिया वला यूं कब तक रोती रहेगी उठो मेरी बेटी यू हलकान होने से क्या होगा क्या होगा होगा इश्वर में चाहा तो अच्छा ही होगा अच्छा होगा और अच्छा न हुआ तो क्या होगा बुरा बॉल मुझे नहीं निकाला करते वेटी अभी तो दर्वार में उसका मुकदमा ही सुना जा रहा परार्त ना करो मैं तो कब से कह रही हूं इंसे ना जाने इन्होंने मेरी सुनी भी है या नहीं इश्वर के कर्तब न्यारे वो अगर चाहे तो मुर्दे में भी जान पड़ सक्सी है उसकी दया का क्या ठीकाना भला सच माता उसकी दया का कोई ठीकाना नहीं है यह सच है या यूहीं आपने कह दिया निराश हो जाने पर लोग कहा करते हैं कि प्राथना पर आशा रखो इश्वर की द्या के कोई था नहीं है हमारी भी मुश्किल कहीं इस अद को तो नहीं पहुच गई नहीं, ऐसा नहीं मुझे देखो, जानती हो मैं सिर्फ मा हूँ मा, और मैं मा होकर भी नहीं रोती देखो, देखो तो मैं मा होकर भी अपने बच्चे के लिए नहीं तरपती माता, माता इश्वर की द्या का क्या थी काना भला उसके कट्व न्यारे है वो अगर चाहे तो मुड़ते में भी जान पड़ सकती है रहे हरे को अदब का लिहाद और ख्यार ती को सर के उठाने का हक है और ना मजाल नजर जबाए हुए और हाथ बांदे हुए खड़े रहो रहो खाहो श्तास रोके हुए के आ रही है सवारी कमाल रह्मत की हवाए हो गई साकित जनी की गर्दिश भी मर ये का लाए हुए और खऴे झाट पर जही पररो के लिए हुए का धर बान वी मैं हुए कर दो कर दो खजय रखता है झाल झाल हाजरीन इदरबार मंगल सिंग अन्दाता तुम पर जो इल्जान है उसकी सफाई के लिए माबद आलत तुम्हारा बयान सुनेंगे हुक्म अन्दाता हुक्म है मुझे अक्रार है करंजीज सिंग मुझे लड़कर कट मरे और मेरे हाथों ठाको रुदाई सिंग को जबनी होना पड़ा लेकिन ये सब कुछ इसलिए हुआ थे वो लड़ने ही के लिए आये थे उन्होंने अपने अपने धान में मरने मारने ही की धान रखी थे वो सकता था कि वो मेरा फून बहा कर अपने अरादे में काम्याब हो जाते लेकिन हुआ ये कि मैं अपनी मर्जी के सिलाफ लड़ाई जीट किया तुमने इक्रार किया कि तुम पर जो पड़का इल्जाम है वो इल्जाम दुर्स है उन्होंने मुझे लड़ने पर मजबूर किया उन्होंने अपना फून बहाने के लिए बुरी तरह हटकी और दो तल्वारों के ठकराने का जो अंजाम होना चाहिए था उन्होंने खुद लगाई की पहल की और आकिसमें खुदी हार गया इल्जाम की सफाई अभी तक तुम नहीं कर सके अंदाता कोई अगर जान बूच कर जौला मुझे के दहाने पर बैठ जाये तो कोई क्या करे कोई क्या करे अगर कोई अंगारे चाप कर निगल जाये एक वीर राज़कू तो गाली देना भी ऐसाई है जैसे कोई शेर के जबड़ों में अपना सर डाल देगा संजीत सिंग और उदाय सिंग ने जबरदस्ती मेरी तलवार को जोड़ा और वो जुझला गई इतना कह डालो के कहने से च्च रह न जाये फिर इस बात का अफसोस न रहे तुमें altogether कुम बहुत कुछ न कहसके अंग अदाता मैगर अगर अपने ही दातों से अपना टेटवा चापकर कह दू क्य मेरे दात फूझी है मैं अगर अपने सीने में खुदी एक सलाख ठोंकर कह दूँ कि सलाख मुझरिम है तो क्या मेरा ये कहा मान लिया जाएगा मुझसे भी इसी तरह का जुर्म हुआ है मुझे क्या करनी पड़ी इसलिए कि मेरे मुझ में गंदी ठूंसी गई थी मेरा खुन भला कैसे न खौलता जबके मेरी रगों में अंगारे भर दिये गए थी मेरे सब पर कुड़ा फेंका गया और मेरी तलवार उठके तुमने अपनी सफाई के लिए जो दलीलें दी वो अपनी जगे पर मुनासिब हैं फिर भी हम तुमें बेकुसूर नहीं मान सकते अंदाता इसलिए कि अगर तुमें ये यकीन था कि तुम बेखता हो तुम मुझरिम नहीं हो तो फिर तुम क्यों कानून के सामने आने से डर गए ये जानते हुए भी के कानून से तुम अपना बेकुसूर होना मनवा लोगी तुम ने क्यों ना खुद को कानून के फैसले पर छोड़ दिया इस दर्से अंदाता के खुन का बतला खुन यही दहागीर का इंसाफ है तो इसका ये मतलब हुगा के माबद आलत का इंसाफ लगीर का फक्रीर है इसका ये मतलब हुगा के माबद आलत का इंसाफ इंसाफ नहीं है एक बेहुदा जिद है जिद जो किसी दलील को नहीं मान सकती जवाब दो जब तुम्हें ये मालम था कि तुम बेकुसूर हो तुमने ये क्यों न सोचा कि इनसाफ की तरफ से किसी बेकुसूर परांच नहीं आ सकती तुमने ये क्यों सोचा कि इनसाफ तुम्हारे लिए गूंगा और बहरा हो जाएगा तुम क्यों इसाफ का दामा जटक कर चले गए खुसूर अंदाता नहीं तुम अच्छी तरह जानते थे कि तुम मुझरिम हो तुमने कानून को अपने हाथ में लिया है और इसाफ भी तुमें मुझरिम ही ठेराएगा इसलिए तुम अपनी जान बचाने के लिए भाट खड़े हुए ये एक अजल बात है कि सचाई किसी खत्रे से नहीं ड़ती बात तुम्हारे दिल में खोट थी जिसने तुमें इस बुजदिली के लिए उभारा इन तमान दलीनों को सामने रखते हुए और फिर उन दलीनों का कोई माभू जवाब न पाते हुए इनसाव ने तुम्हे मुझरिम यकीन कर लिया तुम्हें इनसाव के किसी फैसले से शिकायत नहीं होना चाहिए फैसले का इंतजार करो बाद पामुलाईजा होच या बाद पामुलाईजा होच या पाद पामुलाई दा हो जिया कोई परवा नहीं कोई परवा नहीं कोई परवा नहीं हस्त खेलते सह जाओ तुम राजपूत हो मौत से खेलना तो तुम्हारा काम ही है मा की मामता से कभी-कभी घाटा भी हो जाता है नहीं हो बेशक नहीं हो तरदार संद्राम सिंद्धे हजारी दरे दौलत पर हाजे रहें बार्याबी तहते हैं आने दो कर दो तकलिया कैसे आये ठाकुर इस से पहले के कानून को इस फैसला सुना दे शाहिर रहम को पुकारने आया हूँ और ये आस लेकर आया हूँ कि मेरी पुकार निराश होकर नहीं लौतेगी मतलब वो जो उम्र भर की कमाई मैं जहांगेरे इंसाफ पर निचावर करने ले आया था अब उसी की भीक मांगने आया हूँ समझे लेकिन निचावर की हुई चीज लोटाया नहीं करते और वो लोटा भी नहीं करती मैं सरदार संग्राम सिंग बनकर हादिर नहीं हुआ बाप बनकर आया संग्राम सिंग को अपना फर्स प्यारा था उसने मुझरिम को शाह के हुदूर हादिर कर दिया बाप को अपना बेटा प्यारा है इसलिए बाप अपने बेटे की जिन्दगी मांगने आया है झाल